नमस्ते कैसे हैं आप लोग आशा है आप लोग अपने अपने घर में स्वस्थ और मस्थ होंगे मेरा नाम इला अस्थाना है और मैं एक सर्टिफाइड काउंसलर हूँ और राइटर भी मेरा एक छोटा सा बिजनस है वर्ल्ड ओफ अप्रिंगिंग ये एक ऑनलाइन और ओफलाइन काउंसलिंग प्लाटफॉर्म है कुछ शब्दों में कहा जाए तो एक ऐसी जगे है जहां पर आप अपनी मन की बात बिना कुछ हिचकिचाहट के बिना किसी के डर के आप अपनी बात रख सकते हैं अगर आपको लगता है कि आप कहीं अटके हुए हैं हम आपका साथ देंगे मानसिक तोर से आपका जरूर हम साथ देंगे और तो आज हम किसके बारे में बात करने वाले हैं आज हम ऐसी चीज के बारे में बात करने वाले हैं जो हर मापाप अपने बच्चे को देना चाहता है और देना ज़रूरी है नहीं, मैं खाना, कपड़ा या रहने की जगे नहीं बात कर रही हूँ मैं ऐसी एक चीज को बात कर रही हूँ जो कभी-कभी हम भूल जाते हैं हम भूल जाते हैं कि उसका कितना importance हमारी जिंदगी में होता है उस बच्चे की जिंदगी में होता है मैं उस आत्म विश्वास उस विश्वास को बोल रहे हूँ जो माबाप अपनी बच्चों पे रखते हैं अभी कुछ मैनों में कुछ हफ्तों में बच्चों के एक्जाम्स शुरू हो जाएंगे दस्वी और बार्वी के और आपको अपने विश्वास को इस टाइम पे दिखाना पड़ेगा अपने बच्चों पे उस बच्चे का आत्मविश्वास जीतना पड़ेगा उस बच्चे को इतना सुकून चाहिए इस समय कि वो अपने एक्जाम्स बिना डरे बिना कोई चिंता के वो जाके लिखे तो as parents, as माबाब आप क्या करना पसंद करेंगे या करना चाहते हैं, या क्या करना चाहिए पहले आप डरिये मत आप अपने बच्चे के एक्जाम्स को लेके इतना डरिये मत जरूरी नहीं है वो अपने बच्चे का एक्जाम है, वो बच्चा कर सकता है वो बच्चा कर लेगा आपको सिर्फ आप उसके पीछे खड़े होना है उतना ही चाहिए ताकि वो जब गिरे उसका कोई हो जो उसका हाथ पकड़ सके बस उतना ही चाहिए आप दरिये मत ऐसा मत बूलिये कि हर रोज पढ़ो, पढ़ो, पढ़ो मत करिये दिमागी तोर पे वो बहुत ही मुश्किल दोर पे गुजर रहा है उसको कॉंस्टेंटली हमेशा यही बोला जाए तो उसको बहुत बुरा लगेगा घर में ऐसा मौहाल रखिये जहां चहल पहल हो अच्छी बातें की जाए ताकि उसका मूड भी थोड़ा हमेशा खुश रहे उसको हमेशा ऐसा लगे कि उसके लिए लोग है उसको ऐसा लगे कि कुछ भी हो जाए मेरे माबाप मेरे साथ है वो बहुत ज़रूरी है घर में सिर्फ पढ़ाई के इलावा बाकी सारी चीज़ें बात कीजिए उसके साथ खाना, पीना, रिष्टेदार, घर की परेशानिया या बाहर की कोई सामाजिक परेशानिया कुछ भी हो खुल के बात कीजिए क्योंकि उसके एक्जाम से इसका माने ये नहीं उसके बाद हमेशा यही एक टॉपिक होए या उसके साथ यही इस टॉपिक पर पात की जाए उसके इलावा भी बात कर सकते हैं बच्चा पढ़ाई में पढ़ाई और एक्जाम्स लिखने जा रहा है जंग जीतने नहीं तो एक चीज बहुत बहुत ध्यान में हमें रखनी होगी एस पैरेंस एस बड़े एस एस फामिली के सदसिर कि बच्चे का जो मूड है जो उसका मानसिक संतूलन है वो ठीक रहे वो खुश रहे वो हमेशा एक ग्रड़ विश्वास के साथ जीए कि कुछ भी हो जाए मेरे मुम्मी पापा मेरे साथ है मेरे को तो कुछ नहीं हो सकता क्यूंकि मेरे साथ तो मेरे मुम्मी पापा मेरी फामिली मेरे साथ खड़ी है यह विश्वास उस बच्चे के अंदर हमेशा होना चाहिए आज नहीं तो कल, 10 नहीं तो 12 नहीं तो कॉलेज, कुछ ना कुछ तो लाइफ में आते रहेगा क्या हमेशा चाहिए? यह माबाब का विश्वास और यही माबाब का विश्वास है जो उस बच्चे का आत्म विश्वास बनता है तो यह एक चीज, as parents, as elders, यह एक चीज हमें हमेशा बच्चों को चाहिए जैसे आप तीनों वक्का खाना बच्चों के लिए इतना स्वादिष्ट, इतना पौश्टिक अप बनाते हो और इतना खिलाते हो, उसी के साथ हर वक्त इस आत्मविश्वास को आप हमेशा उसको खिलाओ, उसको पताओ, उसको चताओ कि हम हमेशा तुहारे साथ हैज तुम ढरो मत, यह क्या EBZAM से हैं, यह भी तुम पार कर लोगी यह चीज आपको हमेशा बतानी परेगी As parents, ये एक ही काम है आपका और कोई काम नहीं है तो बच्चों, parents का तो हो गया, अभी आपका कुछ हफते बाकी हैं, पुरे साल की तयारी हो गई उसको रंग लाने का समय हो गया है आप डरो मत आपको पता है आप में कितनी तयारी किये और इन कुछ हफतों में आप कितना कर सकते हो तो हर रोज सोनी से पहले एक paper में या एक notebook में लिखिए कि अगले दिन आप क्या क्या करने वाले हो कौनसी कौनसी subjects पढ़ने वाले हो क्या नहीं पढ़ सकते हैं, क्या पढ़ सकते हो सबी कुछ लिखिए और यह भी लिखिए कब आप ब्रेक लोगे कब आप जाके कुछ देर ठेलोगे कब आप बुक पढ़ोगे कब आप family के साथ time spend करोगी तो इससे क्या होता है जब आप सुबह उठते हो तो आपको पता है कि आज के दिन में क्या होने वाला है आपको कोई doubts नहीं रहेंगे आपको पता रहता है कि क्या है इस दिन में मुझे जोबी करना है तो इस method को आप follow कीजिए बहुत ही असानी होगी आपको mind में clarity होगी आप peaceful रहेंगे आपको यह नहीं लगेगा कि बहुत सारा बाकी है काफी regret हो जाएगा कि मैंने बहुत नहीं पढ़ा यह नहीं पढ़ा तो आपको एक clarity of thoughts मिलेगा आपके मन में एक शान्ती होगी जब आप पढ़ाई करेंगे क्योंगी आपको पता है क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है कितना बचा है कितना कर चुके हैं तो यह चीज आप definitely आप follow कीजिए और एक चीज important चीज काफी टाइम जब पढ़ाई करते वक आपको लगता होगा कि नहीं यार मेरे से ते नहीं होगा मैं तो give up कर रही हूँ मेरे से कुछ नहीं होगा हर बार जब आप ये थौट आपके मन में आए तो आपको बस एक ही चीज बोलनी है मैं कर सकती हूँ ये मेरी पढ़ाई है ये मेरी जिम्मेदारी है मैं कर सकती हूँ मेरे से जितना बन पड़ेगा ये आपको हमेशा हर वक्त अपने मन में बोलते रहना है तब ही आपका आत्मविश्वास दीरे दीरे करके पढ़ेगा ये हमेशा जब भी भड़ाई करो तब आपको ये जब भी थौट आए आपको ये हमेशा बोलना है इस ओके I am gonna do this कोई बात नहीं अगर पेस देरी है दीरी सही दीरे दीरे पढ़ पा रहे हो दीरे दीरे पढ़िये जल्दी जल्दी पढ़ पा रहे हो जल्दी जल्दी पिरिये आप कंपेर मत करिये किसी और से अपने आपको आप एक यूनीक इंसान है और आप अपने आपको पता है कि आप कितना कर सकते हैं और कितना नहीं तो आप अपने आत्मविश्वास को आपको ही बढ़ाना पड़ेगा यह आपकी शक्ती होगी इस इस वाट इस नीड़ेड़ तो यह दो चीजें जरूर फॉलो कीजिए अगर आपको ऐसे लगता है कि आपको सामने से किसी से बात करनी चाहिए आपको काफी confidence low हो रहा है तो आप हमारे numbers में call कर सकते हैं हम हमेशा आपके लिए available रहेंगे और एक और एक बात As parents, आप अपने बच्चों का सबसे बड़ा support बनिये That is very important आपके support के बिना बच्चे कहीं नहीं और कितनी भी उचाई चले जाएं अगर आपका support नहीं है तो उनका कोई भी हासल, कुछ भी हासल नहीं हो सकता है तो आज इस वक्त से अपने बच्चों को पूरा-पूरा support कीजिए Physically, Mentally, Psychologically, Emotionally हर चीज में आप उनका हाथ पकड़िए और बोलिए तुम तो गिरोगे नहीं क्योंकि मैं तो साथ में हूँ तुम तो क्यों गिरोगी तुम तो उचाई उड़ोगी क्योंकि मैं हूँ ना तुमको हवा देने के लिए तो आप दीजिए उसको हवा बस बच्चे पूड जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा और पीछे मुड़के बोलेंगे ये तो मेरी मम्मी पापा का विश्वास था ये चीज आपको बहुत बहुत सामान्य तोर में अपने बच्चों के अंदर ये जरूर लानी पड़ी और याद रखिए ये सिर्फ एक्जाम है छोटा सा उनकी जिन्दगी का टेस्ट ने उनका क्यारक्टर का टेस्ट ने उनकी परसनालिटी का टेस्ट ने अच्छे इंसान बनें और अच्छे संसकार मिलें बस और क्या चरिया में तो एक बच्चा एक अच्छा इंसान बन जाए वही सबसे बड़ी जीत होगी उस पढ़ाई के लिए उस-स समय के लिए उस-स समय जो आपने उस-स बच्चे में इन्विस्च किया है आशा है इस वीडियो के बाद आ आपको अपने ऊपर थोड़ा विश्वास हो और अगला कदम अराम से उठा पाएं अगर आपको कुछ भी कोई भी चीज की जरुवत हो हम हमेशा आपके लिए हैं All the best आपके एक्जाम्स के लिए अच्छा कीजिए खुश रहिए अपनी सेहत का ख्याल रखिये Thank you